हेलो दोस्तो एक एलेक्टोनीमार में आपका स्वागत है दोस्तो कैसी हो आप सब भी आ सकर तो मैं आपको बताउंगा तो लाष तक पूरी वीडियो देखना दोस्तो तब ही आपको अच्छे समझ माने वाली है तो यहां नीकी मैं आपको बताता हूं दोस्तों सबसे पहले अगर कोई बलब फ्यूज हो जाता है उसके वज़े से दोस्तों हमारी ये डैड हो जाती है जैसे कि हमारी ये रहती है लीड कहीं कहीं लीड भी बोलते हैं दोस्तों और कहीं कहीं इन्हें लड़ी भी बोलते हैं यानि कि इन्हें जाहलर भी बोलते हैं तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं यहां पर हमारे जो है यहां पर बिल्कुल भी लाइट नहीं आ रही है तो दोस्तों कुछ यहां पर ठीक है और कुछ हमारी खराब है तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूं यहां पर हमारी यह वाली खराब है तो यह बिल् तो थारीका में बता देता हूं जैसे कि हम टेस्टर में लगा के सुई को या किसी भी चीज को देखते थे कि वहां तक वायर में करंट है यह नहीं है अगर टेस्टर जलता था तो दोस्तों मैं आप आप आपको दिखाना चाहता हूं पहला इसमें फिर थोड़ा थेटाओ और और फिर practical बताऊंगा तो दोस्तों यानि कि आप देख पार होंगे यहाप हमारे यह बलब बना रूम है यह लीड है जो इनसी यही रहती है हमारे दोस्तों लड़ी तो यह वाले लड़ी है हमारी तो यहां से एक जो लड़ी है यह एक तो ऐसे वायर हमारे सिंपल ही रहेगा दोस्तों बताना चाथा हím दोस्तों यहां से दोग में आने दोड़ी से लोड़ीगरम के दिखार ह atravContALI में आपको बस दाइग्राम बना के दिखार हूं दोस्तों इनके बीच में गुंज रहती है यानि कि एक जैसे हमारा आप समझ लो जैसे कि हमारा रहता था फ्यूज उसमें जैसे एक तार रहता था तो सेम इसमें भी बलब में एक तार की तारे गुंज रहती है तो वह अगर फ्यूज हो जाता है दोस्तों गुंज हट जाती ह कहसे कैसे पता कर सकते हैं आपको बता हूँका यानिकि यहां पर अभी एक जितर जो डायग्राम है और बना के दिखा देता हूं है आपको तो यहां पर एक से Character mane यहां और झाल यहां पर त्रीजा साराख पर быть वाला जो हमारा रें तीन वारे दोनों भलफ़ वाले एक जगह मिल जाएंगी अर जर। इतने ना चाहता हैं अगर दोस्तो यह फ्यूज हो जाता है तो उसे आप उसे कैसे कर सकते हो ठीक है यहाँ पर आप आपको दिखाता हूँ एक बलफ को कि उसे फ्यूज का कैसे पता कर सकते हो फ्यूज है हमारा यह खराब है यह सही है तो दोस्तों हमें एक फोन लेना होगा सेल फोन ले सकते हो आप तो यहाँ पर आप लिए दोस्तों है और इस की फेले फोन करने तो फेलें सोन के ऊपर आपको ब्लाफ הוא और एक ब्लाफ को आपको चर्यक रहा होगा कि कि्षू हट हो नहीं है यह हमारा फुक तो नहीं गया अगर दोस्तों बलफ हो22 जाता है तो अगर का पी तो आप सं fines पॉलija चैक कर सकते हो जैसे में आपको दिख़ा हूँ तो दोस्तों यहां पर हमारे कोई भी बलफ इसमें फ्यूज नहीं है अभी होड चेक करते हैं दोस्तों अलग से कि और कोई सब हमारे तूटतों नहीं रहा है या वायर तो यहां पर आप देख लीजिए सारे बलफ हमारे सही दिख रहें लगबग तो मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूं यहा वाट का उसके सामने ऐसे आप चेक कर सकते हो जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं तो इसमें गूंज रहती है दोस्तों उसे ऐसी चेक कर सकते हो ठीक है तो ऐसी आपको गूंज दिखेगी अगर दिखे रही है तो ठीक है दोस्तों अगर नहीं दिख रही है तो दोस्तों उ आपको चालो करने होगी क्योंकि दोस्तों यह हमारे समय money सभाथ कशच्राइब है दोस्तों जैसे कि हम इसे खözते यह पुराने वाली कश्टोमर के यहां से आई दकेंगे अगर इसे जोड़ने के बाद चलता थीक है अगर नहीं चलता है तो दोस्तों फिर आगे की तरफ इसमें प्रोसेसिंग करेंगे इसका का मैं को ठीक है तो यहां पर हमने से लाइट कौन किया और इसे अभी छीलते वायर को और छीलने के बाद दोस्तों इसमें दूबार से connection करते हैं तो फिर आपको दिखाएंगे दोस्तों चलती है नहीं चलती है इसे जोड़ने के बाद तो दोस्तों जैसे मैंने simple तरीका बताया आपको ऐसी आपको एक cell phone ले लेने होगा या आपको टूपलाइट ले ले लाती हो तो मैं आपको दिखाना चाथा हैं विसे चलाकर तो दोस्तों हमने एक बलब यहां पर वैसे पहले भी डि κα्रक खाता तो जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर आंपने एक भलब फोड कर और इसमें इसे डिरेक्ट करका था जो अंदर की गुंज रहती थी ठीक है दो टर्मिनल लहते हैं दोस्तों इसमें बलफ में और दोन इसमें हमने आपस में टच किये और ये बिल्कुल अच्छी तरह से चल गई थी पहले तो ऐसी मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों आपको ऐसी बलफ के सामने एक एक बलफ को लाना होगा जोन से ये लीड वाले हैं लड़ी वाले तो ऐसी आपको लाना होगा और फिरे से देखना होगा कि कहीं से हमारा बलफ फ्यूज तो नहीं है तो ऐसी आप चेक कर सकते हैं दोस्तो अगर वैसे चेक करते हो आपको current भी लग सकता है तो मैं आपको simple तरीका बता रहा हूँ दोस्तो सेम ऐसी आपको check करना होगा जिससे मैंने आपको बताया तो दोस्तो यहाँ पर हमारे बिल्कुल अच्छी तरीक से चल चुकी है अगर नहीं चलती थी दोस्तो फिर हम उसमें अलग processing करते हैं ठीक है दोस्तो तो मैंने simple तरीका बताया कि आप उसे कैसे ठीक कर सकते हो अगर बलब फ्यूज जातो तो यहाँ पर हमारे बिल्कुल अच्छी तरीक से चल चुकी है अगर आपके पास यह पुरानी लड़ी रखी हो तो तो दोस्तो यहाँ पर आप देख लीजिए यहाँ पर भी हमारे बिल्कुल अच्छी तरीक से चल चुकी है तो दोस्तो बिल्कुल अच्छी तरीक से चल चुकी है तो आयोब गाई साबको वीडियो अच्छी लगियों तो लाइक करना सीर करना मिलते है नेक्स्ट वीडियो में वंदे मात्रम जैहिन